हेलो दोस्तों, कैसे हैं? मैं गौतम कुमार Choice Education में आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि हम बोले थे कि आपको Bihar board ने जितने भी मॉडल सेट दिए हैं उसका सारा आंसर मैं कंप्लीट करवाने वाला हूं। तो आज रात में आठ बजे world of physics पे फिजिक्स का सेट लगने वाला है, तो आप लोग वहां भी जाके फिजिक्स का सेट जरूर लगा लेंगे। World of physics YouTube channel पे सर खुद ही बताने वाले हैं, ठीक है। तो हम लोग अभी फ़िलहाल बायोलॉजी का कंप्लीट करने वाले हैं। बायोलॉजी सत्तर मार्क्स का होता है, क्या लेवल रहेगा, कैसे क्वेश्चन होगा, आप लोग इससे खुद ही पता कर सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग अब चलिए अपने टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। टेस्ट को तो आप लोग टेस्ट नहीं दे पाएंगे क्योंकि मैं बहुत ही जल्दी जल्दी इसमें करने वाला हूँ, सिर्फ आंसर टिक लगाना है, ठीक है। चलिए तो हम लोग बिना टाइम को वेस्ट किए अपने क्वेश्चन के पास चलते हैं। Bihar board ने इस बार आंसर शीट नहीं दिया तो आपको इसका शायद पता नहीं है, मतलब आंसर शीट नहीं दिया तो इससे क्वेश्चन हो सकता है आपको बहुत ज़्यादा मिल जाए, ठीक है ना। तो आपको एक बार अपने इस क्वेश्चन को सही से याद कर लेना है प्रिंट करवा के। पहला क्वेश्चन क्या कहता है, गुणसूत्र के यूक्रोमेटिन का क्या विशेषता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी अनुवांशिकता सक्रिय होता है इससे, ठीक है। चलिए आप लोग इंग्लिश में भी इसको पढ़ सकते होंगे, इसीलिए मैंने लैपटॉप से इसको निकाला है पीडीएफ में, ठीक है ना। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए विख्यात है? तो आप लोग याद रखेंगे जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान जो है हमारा वो बाघ के लिए है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन है हाइब्रिड भींगर यानी संकर शक्ति निम्नलिखित में से किस घटना के कारण होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी विषम युग्मजता के कारण। चलिए चौथा क्वेश्चन है, मनुष्य का अवशोषी अंग निम्नलिखित में से कौन सा है? तो आप लोग याद रखेंगे मनुष्य का अवशोषी अंग कॉकिक्स है, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, इसको इंग्लिश में भी कॉकिक्स ही बोला जाता है। पांचवा नंबर क्वेश्चन है, हीमोकोरियल अपरा निम्नलिखित में से किसमें पाया जाता है? तो छः नंबर का राइट आंसर हो जाए, सॉरी पाँच नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी ये मनुष्य में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है छः नंबर क्वेश्चन, कौन सा परागणकर्ता पुष्प की गंध से आकर्षित नहीं होता है? तो आप लोग याद रखिएगा ये जो सुलभ है ये पुष्प के गंध से आकर्षित नहीं होता है, मोथ जिसको कहते हैं। अगला सात नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन है मनुष्य में मात्रात्मक लक्षण का एक उदाहरण कौन सा है? तो आप लोग याद रखिएगा मात्रात्मक लक्षण का उदाहरण हमारी त्वचा का रंग है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आठ नंबर, वह कारक या एजेंट जो कैंसर पैदा करता है उसे हम क्या कहते हैं? तो आठ नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कार्सिनोजन कहते हैं उसको। नौ नंबर क्वेश्चन है, न्यूक्लिक अम्ल कितने प्रकार का होता है? तो आपको पता ही होगा न्यूक्लिक अम्ल दो प्रकार का होता है, आरएनए डीएनए। अगला क्वेश्चन है दस नंबर, एक परितंत्र का पहला ट्रैफिक स्तर क्या है? एक परितंत्र का पहला ट्रैफिक स्तर क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, यानी प्राथमिक उत्पादक जो होता है उसका पहला ट्रैफिक होता है, ठीक है ना, ट्रैफिक होता है। अगला क्वेश्चन है ग्यारह नंबर, कोशिकीय जिनका नाम बताएं जो सक्रिय होने पर कैंसर पैदा कर, कैंसर का कारण बन सकते हैं, मतलब कैंसर पैदा कर सकता है, ऐसा कोशिकीय कौन सा जीन है? तो आपको आंसर याद रखना है, ग्यारह का सी नंबर होगा, ऑन्कोजीन्स भी होगा, प्रोटो ऑन्कोजीन्स भी होगा, ये दोनों कैंसर के लिए उत्तरदायी होते हैं, ठीक है, ये कोशिकीय जीन है। अगला क्वेश्चन है, जीन गण किसकी मदद से जीन को कोशिकाओं में प्रवेश करा सकता है? ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो आप लोग इसका आंसर याद रखेंगे। इसका आंसर होगा छोटे छोटे दर्रों के द्वारा, सूक्ष्म दर्रों के द्वारा जीन गण जीन को कोशिकाओं में प्रवेश कराते हैं। अगला क्वेश्चन है तेरह नंबर क्वेश्चन, अनुवांशिकता रूपांतरित फ्लेवर सेवर क्या है? अनुवांशिकता रूपांतरित फ्लेवर सेवर क्या है? तो आपको याद रखना है तेरह नंबर, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी ये टमाटर का है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है चौदह नंबर क्वेश्चन, संख्या सीधा पिरामिड निम्नलिखित में से किसके अनुपस्थित में होता है? तो आप लोग चौदह नंबर का आंसर याद रखेंगे वन में, ठीक है ना। संख्या का सीधा पिरामिड निम्नलिखित में से किसके अनुपस्थिति में होता है? तो वन के अनुपस्थिति में होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है चौदह पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, परितंत्र में जिसका पुनर्जीवनीकरण नहीं होता है, तो दोबारा परितंत्र में हमारा क्या नहीं बन सकता है? तो वो हो जाएगा ऊर्जा हमारा दोबारा बन नहीं सकता है, क्योंकि ऊर्जा संरक्षण सिद्धांत से आप लोग फिजिक्स में जानते हो ऊर्जा को बनाया या खत्म किया नहीं जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, शुक्राणु जिसका स्खलन स्खलन नहीं होता है वह पुनः कहाँ अवशोषित होते हैं? सोलह नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी शुक्रवाहिका में अवशोषित हो जाते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, संयोजी ऊतक किस भ्रूणीय परत से बनते हैं? सत्रह नंबर का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, यानी मिसोडर्म के भ्रूणीय स्तर परत में बनते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक्स गुणसूत्र कौन सा है? तो अठारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी मेंटासेन सॉरी मेटासेंट्रिक जो है ये एक्स गुणसूत्र का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है, एलोसोम्स निम्नलिखित में से किसका नाम है? उन्नीस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, यानी लिंग गुणसूत्र का अलग नाम है क्या? एलोसोम्स। अगला क्वेश्चन है बीस नंबर क्वेश्चन, बीस का सॉरी क्या क्वेश्चन है, एंडोगेमी निम्नलिखित में से किसमें पाया जाता है? तो आप लोग बीस नंबर का राइट आंसर याद रखेंगे, फीता कृमि जो होता है उसमें एंडोगेमी पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है इक्कीस नंबर, मध्य चक्र निम्नलिखित में से किसमें पाया जाता है? तो इक्कीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी मध्य चक्र गाय में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बाईस, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो आपको पता होगा ये राजस्थान में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से स्थानिक पौधा कौन सा है? तेईस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी निपेथिस खासियाना ये जो है ये स्थानिक पौधा कहलाता है। 24 नंबर, इसको दोस्तों बहुत जल्दी खत्म करने वाले हैं हम लोग, तो आप लोग एक बार जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं इस पर बहुत सारा टेस्ट लाते रहता हूं और क्रैश कोर्स का भी मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। और दूसरा कि इस पर मैंने chemistry का टेस्ट पहले अपलोड कर लिया है, जो नहीं देख पाए हैं chemistry में एक दो आंसर मिस्टेक है जो मैंने कमेंट में राइट आंसर डाल दिया। इसमें भी मैं ये एक टीचर से लिया हूँ, वो मेरे ख्याल से सारा आंसर सही होगा। यदि आपको लगेगा डाउट तो आप कमेंट करिएगा, मैं चेक करूँगा, रीचेक कर लूँगा। यदि वैसा कोई आंसर आता है तो मैं एक बार इसे कमेंट बॉक्स में जरूर डाल दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन क्लोनिंग में संवाहक के रूप में प्रयुक्त बाह्य गुणसूत्र डीएनए क्या है? तो 24 नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी प्लाज्मिड जो होता है इसका राइट आंसर होगा। पच्चीस सत्ताईस सॉरी चौबीस के बाद 25 नंबर, टीआई प्लाज्मिड निम्नलिखित में से किसकी कोशिकाओं में कार्यपलित होते कार्यपलित रहते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 25 नंबर का सी नंबर, यानी पौधे में कायाकल्पित रहते हैं, सॉरी। अगला क्वेश्चन है 26 नंबर, पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया किसमें उपयोगी है? तो ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है, आप लोग याद रखिएगा डीएनए प्रवर्धन में इसका यूज किया जाता है पॉलीमरेज का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है 27 नंबर, कुबर सॉरी कुकरबीटा के टेडिल्स तथा बोगेनविलिया के कांटे क्या है? ये दोनों नाम है, बायोलॉजी का नाम थोड़ा सा पता तो होता ही है, चलिए कोई बात नहीं, इसमें डरना नहीं है। ये दोनों समजात अंग है, ठीक है ना, एक ही ऐसे प्रजाति का सुनने में भी लग रहा है। 28 नंबर, डार्विन के फिंच क्या दर्शाते हैं? तो 28 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी अनुकूली विकिरण दर्शाते हैं। 29 नंबर क्वेश्चन है, आर्कियोप्टेरिक्स जीवाश्म पक्षी किसके बीच के योजक कड़ी थे? तो इसका 29 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी सरीसृप तथा पक्षी वर्ग के योजक थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है 30 नंबर, एक द्विसंकर स्थिति कौन सी है? तो इसका राइट आंसर आप लोग याद रखेंगे, आपको पता ही होगा, आप बायोलॉजी पढ़ रहे होंगे तो capital T small T capital R small R, यानी ऑप्शन नंबर सी तीस का राइट आंसर होगा। 31 नंबर, जीन के विभिन्न रूप को क्या कहते हैं? मतलब जीन के विभिन्न रूप को क्या कहा जाता है? तो 31 का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, क्या कहा जाता है? युग्म विकल्पी बोला जाता है इसको। अगला क्वेश्चन है 32 नंबर क्वेश्चन है, टेपेटल कोशिका क्या दर्शाती है, यानी टेपेटल कोशिका क्या प्रदर्शित करती है? 32 नंबर का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है, एंडोमाइटोसिस तथा बहुगुणित बहुगुणिता दोनों दर्शाते हैं। भ्रूणकोश किससे बनता है? 33 नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी गुरु बीज बीजाणु से बनता है। अगला क्वेश्चन है 34 नंबर, स्थानांतरण आरएनए एवं इसमें क्या पाए जाते हैं? स्थानांतरण आरएनए पर इसमें क्या पाए जाते हैं? तो 34 नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी विरोधी कूट पाए जाते हैं।
अगला क्वेश्चन है पैंतीस नंबर क्वेश्चन, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज क्या है? एक मिनट, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज क्या है? तो इसका राइट आंसर पैंतीस नंबर का राइट आंसर आप लोग याद रखेंगे, डीएनए निर्भर आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम है, ठीक है। चलिए छत्तीस नंबर पे हम लोग चलते हैं। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, ओपेरॉन एक जीन जो रिप्रेसर प्रोटीन बनाता है उसे क्या कहते हैं? तो छत्तीस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी रेगुलेटर जीन कहते हैं। अरे प्रोटीन बनाने वाले को रेगुलेटर आप लोग याद रख लीजिए इस तरह से भी इसको, है ना। टेटनस द्वारा उत्पन्न विष किसे प्रभावित करता है? सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, टेटनस के द्वारा उत्पन्न विष किसे प्रभावित प्रभावित करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्वैच्छिक मांसपेशी को, जो अपनी इच्छा से चलता है टेटनस उसी को प्रभावित कर सकता है। अगला क्वेश्चन है, एड्स विषाणु में क्या रहता है? अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, एड्स विषाणु में, एक मिनट रुकिएगा, सैंतीस का क्या है, टेटनस द्वारा, हाँ ये सही आंसर, ठीक है। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, अड़तीस नंबर क्वेश्चन, एड्स विषाणु में क्या रहता है? तो इसमें एक कुंडलिनी आरएनए होता है, ठीक है ना। चलिए उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, तंबाकू की लत किसके कारण होती है? तो आप लोग याद रखेंगे उनचालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी निकोटीन नाम का, निका लिखा गया, निकोटीन नाम का इसमें केमिकल होता है जिसकी वजह से इसमें लत लग जाती है, ठीक है। मुझे तो तेरी लत लग गई, ऐसी बात नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन है चालीस नंबर, घरेलू कचरा किस प्रकार से प्रदूषण का गठन करता है? चालीस नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी जैव निम्नीकरण प्रदूषक। अगला क्वेश्चन है इकतालीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन जल प्रदूषण का सामान्य संकेतक जीव है? तो ऐसा कौन सा जीव है जो जल प्रदूषण को नॉर्मली बता देता है? तो उसका नाम है ई कोली, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बॉम्बे डाक क्या है? तो आप लोग ये डाक से ऐसा कंफ्यूज नहीं होना है। बयालीस नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, बॉम्बे डाक एक मछली है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, लाइसिन में प्रचुर शक्ति, रत्न तथा प्रोटीन इनमें से किसमें है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या क्या है, शक्ति है, रत्न है, प्रोटीन। तैतालीस नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी मक्का में ये सब बात होता है, यानी तैतालीस का ऑप्शन नंबर डी। चौवालीस नंबर, बैल का वीर्य किसमें संचयित रहता है? सैतालीस नंबर, सॉरी चौवालीस नंबर क्या क्वेश्चन है, बैल का वीर्य किसमें रहता है? तो आप लोग याद रखना है वो नाइट्रोजन होता है, वो जो एयर निकलता है आप लोग उसको बर्फ नहीं समझेंगे, अंदर में नाइट्रोजन गैस होता है। अगला क्वेश्चन है पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, रेशम के धागे में कौन सा प्रोटीन होता है? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा भी गया है। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन क्या है, रेशम के धागे में कौन सा प्रोटीन होता है? तो वो फाइब्रोइन होता है, ठीक है ना, सॉरी फिब्रोइन दिया है, फिब्रोइन ही होता है। अगला क्वेश्चन है, लेडीज कोशिकाएं क्या स्रावित करती है? लेडीग, ठीक है ना, लेडिग कोशिकाएं क्या स्रावित करती है? छियालीस नंबर क्वेश्चन है, चलिए चलिए लेडीज क्वेश्चन है तो टेस्टोस्टेरोन स्रावित करती है। अगला क्वेश्चन है सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, मुखी गर्भ निरोधक निम्नलिखित में से किस संयोजन का बना होता है? तो आप लोगों को याद रखना है सैंतालीस नंबर का इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन दोनों का होता है। ठीक है, सैंतालीस हो गया। चलिए अड़तालीस नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं, बहुत जल्द बस खत्म होने वाला है, तीस क्वेश्चन बीस क्वेश्चन और रह गए हैं। इसमें देखिए आपको अच्छा फायदा दे दिया है ना, आपको इस सत्तर में बस पैंतीस ही बनाना है यार, देख लो अब किस्मत की बात है, इसमें हम लोगों के टाइम में तो एक भी बनाने के लिए नहीं होता था ऑब्जेक्टिव, आपको तो सत्तर में तीस ही बनाना है, मतलब विकल्प में भी विकल्प, डबल विकल्प। Bihar board आप पे पूरी तरह से हावी हो रहे हैं, अरे क्या कहते हैं उसको, आशीर्वाद दे रहे हैं, बेटा तुम पास हो जाओ। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, डीएनए प्रतिकरण के दौरान लैंगिक स्ट्रैंड का निर्माण कैसे होता है? कुछ हिंदी लिख देता है, कुछ इंग्लिश लिख देता है, कैसे होता है? तो इसका अड़तालीस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा, एक मिनट, इसमें हो जाएगा राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। ठीक है, सभी सब कुछ हो जाएगा इसमें। अगला क्वेश्चन है उनचास नंबर क्वेश्चन, फ्रेम विस्थापन उत्परिवर्तन कब होता है? फ्रेम विस्थापन कब उत्परिवर्तन होता है? तो उनचास नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी जब बेस का विलोपन या निवेशन होता है। अगला क्वेश्चन है पचास नंबर, वोबल परिकल्पना किसके द्वारा प्रस्तावित की गई थी? पचास का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, यानी क्रिक के द्वारा। अगला इक्यावन नंबर, आरबीसी के पतन का कारण क्या है? इक्यावन नंबर है आरबीसी के पतन का कारण तो आर्सेनिक यौगिक, ठीक है ना, इसी की वजह से बेचारा आरबीसी मरता है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है जल प्रफुल्लन किससे हो, किससे बनता है? ठीक है ना, तो बावन नंबर इसका, एक मिनट, हाँ बावन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। ठीक है, एक एक प्रकार का शैवाल होता है जिसका नाम प्लैंकोटोनिक है। अगला क्वेश्चन है, यानी बावन का ऑप्शन नंबर डी। तिरपन नंबर, मिट्टी का निर्माण किस प्रक्रिया से होता है? तिरपन नंबर है मिट्टी का निर्माण किस प्रक्रिया से होता है? तो ये एक मिनट कट करने दीजिए जरा सा, इसमें ये दोनों हो जाएगा, यानी डी नंबर ऑप्शन हो जाएगा, बी सी दोनों, तिरपन का डी हो जाएगा। चौवन नंबर, जलोद्भिद एक प्रकार की विशेषता क्या है? जलोद्भिद की क्या विशेषता है? तो चौवन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा चौवन नंबर का बी नंबर एरेनकाइमा। ठीक है, आप लोग नाइन्थ में भी सही से पढ़े होंगे तो ये मिला होगा आपको। चलिए अगला क्वेश्चन है पचपन नंबर, फफूंद हाइफी अंतरकोश के इसमें क्या रहते हैं? ठीक है ना, तो इसका पचपन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर।
इसमें एक्टोमाइकोराइजामा होता है, बहुत लंबा चौड़ा नाम है। छप्पन नंबर यानी पचपन का ए नंबर हो जाएगा। छप्पन नंबर, छप्पन नंबर है प्लीटो, प्लियोट्रॉपी जीन कैसा लक्षण प्रारूप दर्शाता है? तो छप्पन नंबर का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, यानी विभिन्न लक्षण प्रारूप को प्रदर्शित करता है ये। अगला क्वेश्चन है संतावन नंबर, निम्नलिखित में दो जीन के लिए विषमयुग्मी जीव कौन सा है? संतावन नंबर का राइट आंसर हो जाएगा option number D, capital R small R capital Y small Y. संतावन हो गया। अंठावन नंबर पे चलते हैं, दस क्वेश्चन और बच गया दोस्तों, वीडियो को स्किप मत करें, ठीक है। और इस पर मैं सारा वीडियो डालने वाला हूं, तो जो नए स्टूडेंट है वो चैनल को सब्सक्राइब करने से आपको बहुत फायदा होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का राष्ट्रीय जलीय पशु है? तो आप लोग को पता होगा नदी या डॉल्फिन को भारतीय राष्ट्रीय जलीय पशु का दर्जा दिया गया है। और आपको ट्वेल्थ के बाद भी इस चैनल पे बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है, क्योंकि पूरा ल्यूसेंट का मैं द ल्यूसेंट सीरीज चलाने वाला हूँ, जिसमें आप लोग टेस्ट भी दे सकेंगे। तो आपके लिए आपको रोज़ होमवर्क दे दिया जाएगा, आप रोज़ टेस्ट लगा लिया करना, ठीक है। और अपने दोस्तों को भी शेयर करें, यदि अच्छा लगे तो वीडियो लाइक भी करें। फिफ्टी नाइन क्वेश्चन है, इन सीटू संरक्षण निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत आता है? तो 59 का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, यानी वनस्पति या प्राणी उद्यान के अंतर्गत आता है। साठ नंबर क्वेश्चन है, आणविक कैंची जो डीएनए को विशिष्ट स्थल से काटती है वह है? तो साठ नंबर का राइट आंसर हो जाएगा प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज, ठीक है। अगला क्वेश्चन इकसठ नंबर, यानी साठ का ऑप्शन नंबर बी। इकसठ नंबर, निम्नलिखित में से कौन एस सी I D के लिए जीन थेरेपी के संवाहक के रूप में प्रयुक्त किया जाता है, प्रयुक्त होता है? तो इकसठ नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी रिटो विषाणु। अगला क्वेश्चन है बासठ नंबर, निम्नलिखित में से कौन मनुष्य का अवशोषी अंग है? निम्नलिखित में से कौन मनुष्य का अवशोषी अंग है? तो बासठ का ऑप्शन नंबर हो जाएगा सभी हो जाएगा इसमें, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तिरसठ नंबर क्वेश्चन है, बीटी कपास निम्नलिखित में से किसका प्रतिरोध करता है, करते हैं? बीटी कपास जो होता है किसका प्रतिरोध करते हैं? तो तिरसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ओ, यानी कीट के द्वारा जो बीमारी होता है, कीटों के द्वारा बीमारी, यानी तिरसठ का ऑप्शन नंबर ए। चौंसठ नंबर क्वेश्चन है, पीसीआर में प्रयुक्त टी ए क्यू टेक पॉलीमरेज का स्रोत कौन सा है? तो इसका चौंसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी थर्मोफिलिक जीवाणु। अगला क्वेश्चन है पैंसठ, पैंसठ नंबर क्वेश्चन है, अनुवांशिक अभियांत्रिकी द्वारा इंसुलिन के उत्पादन में निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? तो पैंसठ नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी ई कोली का। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, योग्यतम की उत्तरजीविता का विचार किसके द्वारा प्रयुक्त किया गया था? छियासठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन यानी चार्ल्स डार्विन के द्वारा। अगला क्वेश्चन है सड़सठ नंबर, निम्नलिखित में से किसका उपयोग हरित खाद या जैव उर्वरक के रूप में किया जाता है? तो आप लोग याद रखिएगा ढैंचा नाम का जो घास होता है उसका हम लोग इसके लिए यूज करते हैं, ठीक है। ढैंचा घास होता है, शायद ढैंचा होगा इसका राइट आंसर। सड़सठ नंबर, सड़सठ का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। इसको इंग्लिश में भी ढेंचा ही बोला जाता है। कुछ कुछ होता है ना जिसका हिंदी इंग्लिश हो जाता है, जिसका अभी तक ऐसा भी है जिसका हिंदी अभी तक इंग्लिश बना ही नहीं। यदि आपको पता है तो कमेंट में बताइएगा। गेन्हारी का साग आप लोग खाए होंगे ना घर में, उसको क्या कहते हैं इंग्लिश में। चलिए सिक्सटी एट, इसका क्या निम्नलिखित में से कौन सा एक जीवाणविक कीटनाशक है? तो सिक्सटी एट का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी वेसिलस थुरिनजिएसिस। सिक्सटी नाइन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन होमोसेपियंस का प्रत्यक्ष पूर्वज है? तो सिक्सटी नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी होमो इरेक्टस इरेक्टस, ठीक है। अगला क्वेश्चन सेवेंटी नंबर, सेवेंटी नंबर क्वेश्चन है, वहितमल जल के प्राथमिक उपचार में निम्नलिखित में से कौन सा कदम शामिल है? कौन सा कदम शामिल है? तो सेवेंटी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी निस्यंदन या अवसादन। दोस्तों आप लोग एक बार इस क्वेश्चन को रीचेक करें अपने किसी वैसे बुक में, आप लोग देख लीजिए किस बुक से ये मॉडल पेपर का क्वेश्चन लिया गया है। तो बहुत स्टूडेंट कह रहे हैं सर टारगेट का कोई ऑब्जेक्टिव बुक है उससे बहुत सारा क्वेश्चन आ रहा है। तो आप लोग जो भी जिस बुक से आ रहा है या तो मॉडल पेपर से या क्वेश्चन बैंक से, तो आप लोग एक बार कंप्लीट कर लें, क्योंकि इससे तो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट है, कुछ ना कुछ क्वेश्चन इससे जरूर आने वाला है। तो इस ऑब्जेक्टिव को तो पहले आप याद कर लें, ठीक है। वैसे आपने अभी सही से देखा होगा तो आपको वहाँ ऑप्शन देख के समझ में आ जाएगा। लॉन्ग क्वेश्चन तो दोस्तों मैं नहीं करवाने वाला हूँ, फिजिक्स का लॉन्ग क्वेश्चन होगा world of physics वाले यूट्यूब चैनल पे, दूसरे यूट्यूब चैनल पे हमारा ही है, अपना ही है। अगला क्वेश्चन आप मिलते हैं नेक्स्ट टाइम पे, चलिए तब तक के लिए बाय।